हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको यह चोड़े चोड़े पोदे हैं इनको गर्मी से बचाने के लिए क्या करना चाहिए और गर्मी तो बहुत ज्यादा पढ़ रही है और इसमें यह मैंने आज यह ग्रीन नेट लगवाया है जो मेरे ये पोदे हैं वो गर्मी से बच जाएंगे और आप ये ऐसी गर्मी पड़ रही है और ये पोदे हैं जो आपके पास भी अगर ये बड़ा सा एक ये पोदा हो या फिर कोई बेल वगेरा हो तो इसके निचे चोटे चोटे गमले वाले चोटे लख देना चाहिए ताकि वो ठंड के कारण इनकी चाया में रहे और खराब ना हो जल्दी से और बड़े सुंदर इस पोदे के फूल निकल रहे हैं और गर्मियों में अपने पोदों को बचाना चाहिए एक महिने तो ज्यादा ही गर्मी पड़ती है इसमें हमें इन पोदो की देखवाल अच्छी तरह ऐसे करने चाहिए पानी का चिड़काव करना चाहिए पोदों पर और ये थोड़ी थोड़ी दूप इन में इस नेट से चन करा रही है तो इनको ज़्यादा डारेक्ट दूपने पड़ती पोदों पर और अच्छे चल रहे हैं मेरे पोदे सारे फूल किल रहे हैं सुन्दर सुन्दर और इस गर्मी में आप कोई खाद मत दिया करो एक महीने बारिस का मौसम आजए जुलाई अगस्त का तब इनको कोई फट्टिला जड़ दे दिया करो और ये मैंने प्लास्टिक बोटल के चोटे-चोटे पोट बना रहे हैं और इनमें मैंने ये चोटे-चोटे पोटे लगा रखे हैं और फूल खिल रहे हैं बहुत सुन्दर इनमें और आपे गर्मियों में इन पोटों का ध्यान रखें और फ्रेंड्स आपको मेरे वीडियो अच्छी लगयों तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सस्क्राइब बचाव के लिए ये ग्रीन नेट लगवा लीजिए और बोदे सही रहेंगे